आज वही बातें कल से हम सच होते देख रहे। कल भी हम गवर्नर हाउस में यही बात कर रहे थे कि भाई रतनलाल कटारिया जी होते तो आज वो ढोल बजाकर झूम कर नाचते। हमारे चुनाव चुनाव होता है, लड़ाई जब मैदान में लड़ी जाती है, लड़ाई लड़ाई के तरीके से ही लड़ी जाती है। चालीस करोड़ देश की जनता ने तीसरी बारी देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को प्रधानमंत्री तीसरी बार बनाने का निर्णय कर लिया है और हरियाणा प्रदेश के भी दस के दस कमल खिलकर नरेंद्र मोदी जी की झोली में जाएंगे।
भारतीय जनता पार्टी ने छह लोकसभा टिकटों का ऐलान कर दिया है और Ambala लोकसभा टिकट से एक बार फिर से रतनलाल कटारिया, जो कि यहां से सांसद रहे, अभी उनको श्रद्धांजलि कह सकते हैं कि banto kataria जो उनकी धर्मपत्नी है, उनको टिकट दिया गया है। हमारे साथ खुद banto kataria हैं, उनसे बात करते हैं। कैसे देखते हैं आप, क्योंकि अब की बार आपको उम्मीदवार बनाया गया है, कटारिया जी की भी इच्छा थी कि कहीं ना कहीं अगला चुनाव आप लड़ें।
ये हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी, हमारे होम मिनिस्टर अमित शाह जी, हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जगत प्रकाश नड्डा जी और हमारे हरियाणा प्रदेश के अध्यक्ष, पूर्व सीएम और वर्तमान के सीएम, सबका आशीर्वाद आज रतनलाल कटारिया जी को मिला है। और जिसमें Ambala की जनता को ये इतना बड़ा जिम्मेदारी दी है कि Ambala की जनता दोबारा फिर रतनलाल कटारिया जी को वही प्यार दे। उस निमित्त मैं तो एक निमित्त हूँ, क्योंकि चुनाव तो कमल के फूल ने लड़ना है।
बंतो जी, हम जब भी कटारिया जी से बात करते थे तो वो अब मजाक करते थे कि कहते थे अब की बार बंतो को लड़ाओ, अब की बार बंतो को टिकट दिलाओ, तो वो कहते थे, तो कहीं ना कहीं एक उनको भी श्रद्धांजलि होगी ये।
कटारिया जी की आज बहुत सारी बातें सच हो रही है, क्योंकि मेरे साथ अपने मुख्यमंत्री जी की धर्मपत्नी, प्रदेश अध्यक्ष की धर्मपत्नी, पूर्व मंत्री की धर्मपत्नी, जो हम कई बार इकट्ठे बैठ के चाय पीते थे और बात करते थे, तो रतनलाल कटारिया जी कहते थे भाई मैंने तो बहुत कुछ कर लिया, अब नायब जी, असीम जी, आपका समय है, आपने आगे बढ़ना है, मैंने तो चौके छक्के मार लिए। अरे आज वही बातें कल से हम सच होते देख रहे। कल भी हम गवर्नर हाउस में यही बात कर रहे थे कि भाई रतनलाल कटारिया जी होते तो आज वो ढोल बजाकर झूम कर नाचते, क्योंकि उनका एक अजीज जो हरियाणा प्रदेश का मुख्यमंत्री बना और पहली बार हरियाणा बनने के पहली बार अंबाले से कोई मुख्यमंत्री बना है, तो ये अपने आप में एक बहुत बड़ा गौरव की बात है।
टिकट मिलना पहला स्टेप है, तो कैसी चुनौती समझते हैं कि अब Ambala के अंदर रहेगी या आप मानते हैं कि एक तरफा चुनाव रहने वाला है?
हमारे चुनाव चुनाव होता है, लड़ाई जब मैदान में लड़ी जाती है, लड़ाई लड़ाई के तरीके से ही लड़ी जाती है। फिर भी भारतीय जनता पार्टी ने पन्ना प्रमुख तक हमने काम किया है। हमारे नब्बे की नब्बे विधानसभा में पन्ना प्रमुख सम्मेलन हो चुके हैं, पर ये एक इंतजार था। हर हमारे आज भी सीएम हाउस में हमारे मुख्यमंत्री जी ने कहा कि ये सीएम हाउस सबका है और एक बार फिर आपने दस के दस कमल के फूल खिलाकर नरेंद्र मोदी जी की झोली में डालना है, तब हमें हरियाणा प्रदेश में दोबारा मुख्यमंत्री बनने का मौका मिलेगा।
आपके साथ ही जो अभी पूर्व में सीएम रहे मनोहर लाल जी, उनको भी टिकट दिया गया है, करनाल से उम्मीदवार बनाया गया है। तो अगर जनता मौका देती है तो दोनों इकट्ठे आप सांसद बनेंगे, कैसी खुशी रहेगी?
मनोहर लाल जी जब संगठन मंत्री थे उनसे हमें वैसे ही प्यार है, क्योंकि जैसे एक बाप अपनी बेटी से करता है, आज भी जब हम सीएम हाउस में थे तो हमने कहा कि हम मनोहर लाल जी से मिलके जाएंगे। हम तीन महिलाएं थी, नीता खेड़ा, रोजी मलिक, मैं, तो हमने सीएम का हाथ पकड़ा और अपने सिर पे रख लिया। कहने लगे बंतो का मखा मुझे आपके आशीर्वाद की बहुत जरूरत है, क्योंकि आप वही परिवार के हमारे मुखिया है जैसे पहले थे, क्योंकि उनका हमें बहुत प्यार मिला है और एक संगठन के नाते भी और वैसे भी बहुत ज्यादा, क्योंकि हमारे यहाँ संगठन में संगठन मंत्री का बहुत ज्यादा रोल होता है। वही आशीर्वाद आज उन्होंने मेरे को दिया। अरे जब हम मैं अभी हम सीएम हाउस से ही घर आए थे तो आते देखा लिस्ट आ गई, वो आशीर्वाद आज साबित भी हो गए।
तो जीत के प्रति कितने आश्वस्त हैं और मानते हैं कि Ambala की जो जनता है, क्योंकि रतनलाल कटारिया यहाँ से लगातार सांसद रहे, मंत्री रहे, तो उनको श्रद्धांजलि इस रूप में देगी आपको जिता करके?
देश की जनता ने निर्णय कर लिया है, 140 करोड़ देश की जनता ने तीसरी बारी देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को प्रधानमंत्री तीसरी बार बनाने का निर्णय कर लिया है। और हरियाणा प्रदेश के भी 10 के 10 कमल खिलकर नरेंद्र मोदी जी की झोली में जाएंगे। पर निश्चित ही होगा कि कौन कितनी ज्यादा वोटों से जीतता है, उसमें Ambala हरियाणा प्रदेश की पहली सीट है और वे नंबर वन पे ही रहेगी। ऐसा अंबाले की जनता एकजुट होकर काम करेगी।
मेरा आखिरी सवाल है कि अगर कुमारी शैलजा कांग्रेस की तरफ से उम्मीदवार आती है तो कितना चैलेंज मानती हैं आप?
कांग्रेस की तो आपस में ही लड़ाई बजी पड़ी है। कांग्रेस हमेशा ना उनका अभी तक संगठन बना, ना उनके पास कार्यकर्ता है, वो आपस में लड़ते रहेंगे। और जब तक हमारे देश का प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी है और उनके राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल गांधी जी है, उनका कभी भी समाधान हो ही नहीं सकता।
तो बिल्कुल आप देख सकते हैं कि banto kataria हमारे साथ थी, जिनको Ambala लोकसभा से उम्मीदवार बनाया है भारतीय जनता पार्टी ने। रतनलाल कटारिया जो कि स्वर्गीय हो गए हैं, उनकी धर्मपत्नी है banto kataria, उनको उम्मीदवार जहां बनाया गया है। तो अब वही कह रही हैं कि जो चुनाव लड़ा जाएगा वो पूरे दमखम से लड़ा जाएगा। रिजल्ट जो है वो जनता ने देना है और Ambala की जो जनता है वो रतनलाल कटारिया से खूब प्यार करती थी और वही आशीर्वाद Banto Kataria को भी देती हुई नजर आएंगी। कैमरामैन राजेंद्र के साथ अंकित उदानी, News18 Panchkula.